हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू और सूजी की पूड़ी, जो कि बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। जब आपको कुछ ना समझ में आए कि आज नाश्ते में क्या बनाएं तो आप इस टेस्टी पूड़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही बढ़िया बनती है और बहुत झटपट बन जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बनाना भी बहुत आसान है और ज़्यादा चीज़ें भी नहीं चाहिए। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, मैं Geeta Verma geetakinnu.com में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ले रही हूँ सूजी। यहाँ पे मैं ले रही हूँ बारीक वाली सूजी। वैसे आपके पास अगर मोटी वाली हो तो आप मोटी वाली लीजिएगा। इसमें मैं एक कप पानी ऐड कर दूँगी। अगर आप मोटी वाली सूजी ले रहे हैं तो एक कप पानी बहुत अच्छे से वो एब्जॉर्ब कर लेती है, पर मेरे पास आज यहाँ पे नहीं थी तो मैंने बारीक वाली ली है। तो इसमें आप थोड़ा सा कम पानी डाल सकते हैं। तो मैंने एक कप इसलिए डाला है ताकि आपको दिखा सकूं कि एक कप ही पानी आपको डालना है अगर मोटी वाली सूजी ले रहे हैं तो इसे हम ढककर रख देंगे पाँच मिनट के लिए। तब तक हमने यहाँ पे लिया है चार उबले हुए आलू बड़े साइज़ के। इसे मैं ग्रेटर से ग्रेट कर लूँगी ताकि कोई भी मोटे टुकड़े ना रहें, हमें बिल्कुल इसे बारीक करना है। तो इस तरह से मोटे वाले ग्रेटर से मैंने इसे ग्रेट कर लिया है। अब यहाँ पे जो सूजी है वो आप देख सकते हैं इसने पूरा पानी अब्जॉर्ब नहीं किया है क्योंकि ये बारीक वाली है। अगर मोटी वाली होगी तो ये पूरे पानी को अब्जॉर्ब कर लेगी। तो इसलिए अगर आप बारीक वाली ले रहे हैं तो थोड़ा सा कम पानी ऐड करिएगा और अगर मोटी वाली ले रहे हैं तो आपको एक कप ही पानी ऐड करना है। अब मैं इसमें ये आलू ऐड कर दूँगी। तो आलू को आपको बारीक बिल्कुल ग्रेट करना है, नहीं तो मोटे मोटे लम्स आएंगे, टुकड़े आएंगे। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बिल्कुल भी मोटा नहीं कटा होना चाहिए। आपकी जो भी चीज़ें हों वो बिल्कुल बारीक होनी चाहिए, नहीं तो जो आपकी पूड़ी है वो फूली हुई नहीं बनेगी। एक टीस्पून मैं यहाँ पर अजवाइन ऐड कर रही हूँ। अजवाइन पेट के लिए बहुत अच्छी होती है और पूड़ी में बहुत अच्छा टेस्ट देती है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टीस्पून के करीब रेड चिली फ्लेक्स। आपको यही लेने हैं। आप लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, पर हरी मिर्च ना डालें, इससे क्या होगा पूड़ी आपकी फूलेगी नहीं। अब मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब सारी चीज़ों को हम आपस में मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए आपको काफ़ी गीला लग रहा है, पर अभी इसमें हमें ऐड करना है एक कप गेहूं का आटा। हमें एक मीडियम सॉफ्ट डो तैयार करना है, बहुत टाइट भी ना हो और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी ना हो। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा आटा ऐड करते जाएंगे और एक मीडियम सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे।
तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा आटा ऐड करते जाएं। अगर आपको लगे कि आटा कम लग रहा है, गीला लग रहा है मिक्सचर, तो आप थोड़ा आटा और ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से हम बहुत ज़्यादा आटा भी नहीं ऐड करना है, बहुत टाइट नहीं रखना है इसे, मीडियम सॉफ्ट रखना है। तो इस तरह से मैं इसे गूंद लूँगी और मीडियम सॉफ्ट डो तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने मीडियम सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। ये बहुत ज़्यादा गीला नहीं है, ना बहुत ज़्यादा टाइट है। अब हम पूड़ियाँ बेलना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं ऑयल ले लूँगी और ऑयल लगाकर इस तरह से पेड़ा बना लूँगी। तो इससे क्या होगा, ये आपके हाथ में चिपकेगा नहीं। और जिस भी साइज़ के आप पूड़ियाँ बनाना चाहते हैं इस तरह से तेल लगाकर इसे बेल लें। और जितनी पतली बेलेंगे उतनी ज़्यादा आपकी पूड़ी फूलेगी और बहुत ज़्यादा पतली ना करें, नहीं तो फट सकती है। तो हल्की सी मोटी रखनी है, जैसे नॉर्मल पूड़ी आप बनाते हैं उससे हल्की सी मोटी रखनी है। और गरम-गरम तेल में इसे फ्राई करें। तेल अच्छा तेज़ गरम होना चाहिए, नहीं तो ये तेल को अब्जॉर्ब करेंगी क्योंकि इसके अंदर सूजी है। तो इस तरह से इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें और काफ़ी फूली फूली पूड़ियाँ तैयार होती हैं। तो आप इसे ऑफिस ले जा सकते हैं, बच्चों को लंच में दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, शाम को बना सकते हैं, डिनर में बना सकते हैं। तो जब भी आपका मन करे इसे बना सकते हैं। आप इसे सब्जी के साथ, चटनी के साथ, केचप के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और अगर कुछ भी ना हो तो भी आप इसे सर्व कर सकते हैं क्योंकि इसके साथ चटनी की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो ये वैसे ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप इसे ट्राई कीजिएगा और मुझे लिख के बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आती है। तो आप इसे ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें।